नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे Samsung F62 5G के रीसेट सेटिंग फैक्ट्री रिस्टोर के बारे में। वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो के साथ आप लोग बने रहे। सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करिए। बेटर होगा अगर आप लोग यहाँ पे सर्च कर देते हैं रीसेट। फर्स्ट में जो हमें सेटिंग मिलती है जनरल मैनेजमेंट में रीसेट की, इस पर क्लिक कर देना है। फोर्थ वाला ऑप्शन है रीसेट का, इस पर क्लिक करिए। लगभग हमें यहाँ पे पांच ऑप्शंस अवेलेबल मिल जाते हैं, जिसको मैं बारी बारी से आप लोग को बता देता हूँ। फर्स्ट जो ऑप्शन है आप लोग का रीसेट सेटिंग का, इसमें आप लोग अपने फ़ोन में ओनली सेटिंग को रीसेट कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है रीसेट नेटवर्क सेटिंग, जिसमें आप लोग अपने फ़ोन में वाईफाई, ब्लूटूथ जैसी सेटिंग्स को जो है रिस्टोर कर सकते हैं। इसमें आप लोग का पर्सनल डाटा नहीं जाएगा कहीं भी। थर्ड ऑप्शन है रीसेट एक्सेसिबिलिटी सेटिंग, इसमें आप लोग अपने फ़ोन की एक्सेसिबिलिटी सेटिंग को डिफ़ॉल्ट में कर सकते हैं। ऊपर की जो तीनों सेटिंग है इसमें आप लोगों का कोई भी पर्सनल डाटा डिलीट नहीं होता है, जैसा कि मैंने आप लोग बताया वो सब जो है रिस्टोर डिफ़ॉल्ट होता है। फोर्थ ऑप्शन काफ़ी मेन रहता है फैक्ट्री डाटा रीसेट। यह करने से आप लोग के फ़ोन में पूरा डाटा ख़त्म हो जाता है, जैसे इंक्लूडेड आप लोग का जो भी एप्लीकेशन आप लोग ने डाउनलोड किया है उसका डाटा, फ़ोटोज़, म्यूज़िक। तो इस टाइप से आप लोग अपने फ़ोन को पूरा हार्ड रीसेट, फैक्ट्री रीसेट करेंगे तो आप लोग के फ़ोन का पूरा डाटा ख़त्म हो जाता है। लास्ट में आप लोग को ऑटो रिस्टार्ट का ऑप्शन मिलता है। सो गाइस, जो टॉपिक था हमने कवर कर लिया है। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। जय माता दी।